मेरे स्क्रैच के वीडियो ट्यूटोरियल्स पर कई यंग व्यूअर्स ने पूछा कि वो जो गेम्स स्क्रैच में बना रहे हैं, उनको कैसे मोबाइल फ़ोन पर खेल सकते हैं और कैसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं। स्क्रैच में बने गेम्स को मोबाइल फ़ोन पर खेलना और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना काफ़ी मुश्किल है, पर अगर आप इस किस्म के आर्केड या वीडियो गेम्स बनाना चाहते हो, जो कि फिर आप पीसी, टैबलेट या किसी भी स्मार्टफोन, एंड्रॉयड या एप्पल के डिवाइसेस पर खेलना चाहते हो या अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना चाहते हो, तो हम इस किस्म के गेम्स arcade dot make code dot com website पर बड़ी आसानी से बना सकते हैं। ये गेम्स ब्राउज़र बेस्ड हैं, इसलिए आप इन्हें किसी भी डिवाइस पर खेल सकते हो। तो ये आर्केड गेम्स बनाने के लिए हम जाएंगे arcade dot make code dot com website पर। यहाँ पर आप सिंपल से लेके एडवांस गेम्स बना सकते हो, जो कि आप मोबाइल फ़ोन, टैबलेट या पीसी पर खेल सकते हो। इस वेबसाइट पर कई सारे ट्यूटोरियल्स भी हैं जो स्टेप बाय स्टेप इंस्ट्रक्शंस देते हैं आपको सिंपल गेम्स बनाने के लिए, जिनको सीखकर फिर आप और ज़्यादा एडवांस गेम्स बना सकते हो। तो जो हम सबसे पहला गेम बनाना सीखते हैं, हम यहाँ जो चेस द पिज़्ज़ा गेम का ट्यूटोरियल है, इसी पे हम अपना गेम बेस कर रहे हैं। तो नया गेम बनाने के लिए जैसे आप स्क्रैच में करते हो वैसे ही हम यहाँ जाके न्यू प्रोजेक्ट सेलेक्ट कर रहे हैं। हम प्रोजेक्ट का कोई नाम दे रहे हैं, तो ईट पिज़्ज़ा या जो भी आप नाम देना चाहो, क्रिएट का बटन दबा के। तो हमारा जो ये interface है ये काफ़ी स्क्रैच से मिलता जुलता है। हमारे पास यहाँ पर ये block-based कई सारे प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स हैं और हम इनको ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ अपना जो हमारा प्रोग्रामिंग एरिया है वहाँ ला सकते हैं और इन्हीं को ड्रैग एंड ड्रॉप करके हम यहाँ पे इनको डिलीट कर सकते हैं। जैसे स्क्रैच में हमारे पास स्टेज था, वैसे यहाँ पर हमारे हमारे पास ये सिमुलेटर है जो हमारे को जो भी हम कोड लिखेंगे उसको हम यहाँ पर लाइव देख सकते हैं। Arcade dot make code website पर जो हम प्रोग्राम लिखेंगे वो हम आ, सबसे पहले हम block-based प्रोग्रामिंग कर रहे हैं, पर हम यहाँ पे प्रोग्रामिंग जावास्क्रिप्ट और पाइथन में भी कर सकते हैं।
जब हमारा प्रोग्राम तैयार हो जाएगा तो हम उसको डाउनलोड कर सकते हैं अलग-अलग गेम प्लेइंग डिवाइसेस के लिए। और अगर आपके पास गेम, ये वाले गेम प्लेइंग डिवाइसेस नहीं भी हैं तो फ़र्क नहीं पड़ता, हम यहाँ पे प्रोजेक्ट को शेयर करके जब हम यहाँ पब्लिश प्रोजेक्ट करेंगे तो हमारे को एक यूनिक यूआरएल मिल जाएगा, जहाँ पर फिर हम ये गेम अपने ब्राउज़र पे खेल सकते हैं, पीसी पर, टैबलेट पर या स्मार्टफोन पर। तो हम ये ईट पिज़्ज़ा वाला गेम बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जा रहे हैं सीन पर और यहाँ से हम प्रोग्रामिंग ब्लॉक ला रहे हैं सेट बैकग्राउंड कलर, और इसको हम ड्रॉप कर रहे हैं ऑन स्टार्ट के प्रोग्रामिंग ब्लॉक के अंदर। यानी हमारी कमांड है कि जैसे ही हमारा गेम शुरू होगा हम सबसे पहले बैकग्राउंड का ये जो कलर है इसको बदलना चाहते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर इस बटन को दबाएंगे तो हमारे को ये कलर स्वॉचेस मिलेंगे और आप इनमें से कोई भी कलर जो आपको पसंद है आप उसको चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हम अपना प्लेयर का स्प्राइट डिफाइन कर रहे हैं। तो इसके लिए हम स्प्राइट्स पर जाकर हम ये प्रोग्रामिंग ब्लॉक ला रहे हैं जो हमें अलाउ करेगा हमारी प्लेयर की स्प्राइट डिफाइन करना। तो यहाँ पर ये जो माई स्प्राइट है ये एक वेरिएबल है। वेरिएबल का मतलब होता है कि बेसिकली ये एक बॉक्स है जिसके अंदर हम कोई भी वैल्यू स्टोर कर सकते हैं और जब भी हम उस बॉक्स को कॉल करेंगे उसमें जो भी वैल्यू स्टोर्ड है कंप्यूटर हमें वो दिखा देगा। तो माई स्प्राइट नाम के वेरिएबल पर हम एक प्लेयर को क्रिएट करना चाहते हैं, जो जिसको क्रिएट करने के लिए अगर आप इसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर या तो आप कलर्स को चूज़ करके कोई भी अपना प्लेयर जो है उसको डिज़ाइन कर सकते हो, और ये जो आप डिज़ाइन करोगे ये बहुत वीडियो गेम की लुक के आपके प्लेयर्स तैयार होंगे, या आप यहाँ गैलरी में जाकर जो बने बनाए यहाँ पे प्लेयर्स हैं इनको यूज़ कर सकते हो। तो मैं अभी यहाँ पर मान लिया जाए कि ये स्प्राइट यूज़ कर रहा हूँ और मैं इसको सिलेक्ट करके यहाँ बॉटम राइट में डन कह रहा हूँ। तो हमने यहाँ पे कहा कि हमारा जो प्लेयर स्प्राइट है वो ये स्प्राइट है। नेक्स्ट हम ये जो हमारा प्लेयर स्प्राइट है इसको हम ये जो हमारे पास जॉयस्टिक कंट्रोल्स हैं इससे कंट्रोल करना चाहते हैं। तो इसके लिए मैं कंट्रोलर में जाके यहाँ से ला रहा हूँ कि move my sprite with buttons. अब अगर जब जैसे ही मेरा ये सिमुलेटर रेडी है मैं टेस्ट करके देख सकता हूँ, तो मैं जो भी जॉयस्टिक के बटन से अपने प्लेयर के स्प्राइट को कंट्रोल कर सकता हूँ।
ये कितनी स्पीड से मूव करे मेरा प्लेयर स्प्राइट, इसको हम यहाँ डिफाइन कर सकते हैं कि ये जो we x है ये है वेलोसिटी ऑफ एक्स, यानी एक्स एक्सिस पर ये कितना मूव करे, कितनी फास्ट मूव करे, और वी वाई है वेलोसिटी ऑफ वाई, यानी कि वाई एक्सिस में ये कितना तेज़ मूव करे। तो अगर मैं यहाँ पे इसको फॉर एग्जांपल 150 कर देता हूँ, तब अगर मैं जैसे ये सिमुलेटर रेडी होता है तब मैं मूव करता हूँ तो इसकी स्पीड जो है वो फास्ट हो गई है। तो अभी मैं इसको वापस 100 कर रहा हूँ। तो हमने ये कमांड लिखी है कि अपना प्लेयर स्प्राइट डिफाइन किया और उसकी जॉयस्टिक कंट्रोल से उसको मूव करना जो है ये कमांड्स अभी हमने लिखी हैं। फिर हम जो भी हम चाहते हैं कि ये स्प्राइट जो है ये जो भी फूड आइटम खाए, यहाँ हम अभी पिज़्ज़ा का एग्जांपल ले रहे हैं, तो हम उसको डिफ़ाइन करते हैं। उसके लिए हम फिर से स्प्राइट्स में जाके हम यहाँ पे सेट स्प्राइट करके यहाँ हम कह रहे हैं कि एक नया वेरिएबल हम डिफ़ाइन कर रहे हैं जिसका नाम हम दे रहे हैं पिज़्ज़ा, और हम कह रहे हैं कि पिज़्ज़ा की स्प्राइट जो है ये प्लेयर का जो हम ड्रॉप डाउन अगर देखेंगे तो हमारे पास यहाँ पे कई ऑप्शंस हैं, प्रोजेक्टाइल, फूड, एनिमी या ऐड ए न्यू काइंड। हम अभी कह रहे हैं कि ये फूड है हमारा जिसको कि हमारा प्लेयर खाएगा, और ये फूड आइटम को डिफाइन करने के लिए फिर से हम ये ब्लैंक स्प्राइट में क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम इसको पेंट कर सकते हैं या हम गैलरी में जाके कोई जो है उसको हम ले सकते हैं। तो आप अगर पिज़्ज़ा चाहो या पेस्ट्री चाहो या आइसक्रीम कोन जो भी, तो मैं अभी यहाँ पे पिज़्ज़ा सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो हमारे पास ये हमारा प्लेयर और ये पिज़्ज़ा जो है ये दोनों हमारे पास स्प्राइट्स आ गई हैं। तो अब यहाँ पर हम कोलिजन डिटेक्ट करना चाहते हैं कि जब हमारा प्लेयर स्प्राइट इस पिज़्ज़ा को छुएगा तब क्या हम अपने प्रोग्राम को क्या इंस्ट्रक्शंस देना चाहते हैं, बेसिकली हमारा गेम क्या है। तो इसके लिए हम स्प्राइट्स में वापस जाके स्क्रॉल डाउन करके ये प्रोग्रामिंग ब्लॉक ला रहे हैं जो कि अपने में एक अलग प्रोग्रामिंग ब्लॉक है, जहाँ पर हम कह रहे हैं कि जब हमारा प्लेयर स्प्राइट जो है वो यहाँ से हम सिलेक्ट कर रहे हैं फूड स्प्राइट, कि वो किसी और स्प्राइट को छुएं जो कि फूड स्प्राइट है, तो क्या हो। अब हम जो भी यहाँ कहना चाहते हैं हम वो डाल सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं सबसे पहले कह रहा हूँ कि जैसे ही वो छुएं तो कोई एक साउंड प्ले कर देना। तो बाय डिफ़ॉल्ट हमारे पास ये साउंड है, पर अगर मैं यहाँ ड्रॉप डाउन देखूँगा तो यहाँ पे कई ऑप्शंस मिलती हैं। आप, आप जो भी आपको साउंड अच्छी लगे आप वो डाल सकते हो। मैं यहाँ पे जंप अप की साउंड डाल रहा हूँ। नेक्स्ट मैं कमांड देना चाहता हूँ कि हम अगर यहाँ पे इस गेम में स्कोर डालना चाहते हैं तो जितनी बार हमारा प्लेयर स्प्राइट हमारे पिज़्ज़ा स्प्राइट को छुएँ तो हम स्कोर को वन से बढ़ाना चाहते हैं। इसके लिए मैं इन्फो में जाके यहाँ से प्रोग्रामिंग ब्लॉक ला रहा हूँ। चेंज स्कोर बाय वन आप जो भी यहाँ वैल्यू डालोगे टू थ्री फोर फाइव उतने से स्कोर बढ़ जाएगा। नेक्स्ट हम क्या चाहते हैं कि जब हमारा प्लेयर हमारे पिज़्ज़ा स्प्राइट को टच करे तो वो वहाँ से गायब हो जाए और किसी और लोकेशन में अपीयर हो जाए। इसके लिए हम वापस स्प्राइट्स में जाके यहाँ से set my sprite command to certain position of X and Y लाना चाहते हैं। तो यहाँ पर एक्स और वाई की पोजीशन हम चाहते हैं कि वो हमारे स्क्रीन में कहीं पर भी रैंडमली आ जाए। तो यहाँ पर हमारी x की वैल्यू ज़ीरो से 160 है और y की वैल्यू ज़ीरो से 120 है। तो हम यहाँ पर मैथ्स में जाके ये एक पिक अ रैंडम नंबर की कमांड ला रहे हैं और हम इसको यहाँ डाल रहे हैं और हम कह रहे हैं x जो कोऑर्डिनेट है, यानी x axis का जो कोऑर्डिनेट है, वो anywhere between one to one hundred and sixty डाल देना और इसको डुप्लीकेट करके मैं कह रहा यहाँ y पे डाल रहे हैं और y पे हम कह रहे हैं कि y की जो वैल्यू है वो एनी रैंडम नंबर तो y axis पे any random number between zero and one twenty वो पिक कर लेना। तो इस कमांड को मैं फिर से समझा रहा हूँ कि हम यहाँ कह रहे हैं कि जब हमारा स्प्राइट जो है प्लेयर स्प्राइट फ़ूड स्प्राइट को टच करे तो पहले तो एक साउंड प्ले करना, फिर स्कोर को वन से बदल देना, फिर जो यहाँ पर पिज़्ज़ा स्प्राइट की पोजीशन है, उसको x की कोई भी random value between zero to one sixty डाल देना और y की कोई भी random value between zero to one twenty डाल देना। हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं। तो ये हमारा गेम ठीक चल रहा है। अगर गेम को थोड़ा सा और चैलेंजिंग बनाना है तो उसके लिए हम इसमें एक टाइमर डाल सकते हैं कि within a certain time player को पिज़्ज़ा को छूना है। इसके लिए हम इन्फो में जाके यहाँ से स्टार्ट काउंटडाउन का एक ये लाते हैं और ये हर जो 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 भी पिज़्ज़ा अपीयर हो रहा है, हम यूज़र को कितना टाइम देना चाहते हैं, यानी कि हम गेम कितना चैलेंजिंग बनाना चाहते हैं, वो हम यहाँ से डिफाइन कर सकते हैं। तो अगर आप गेम काफ़ी चैलेंजिंग बनाना चाहो तो यहाँ पे आप लाइक थ्री सेकेंड्स कह सकते हो, ten seconds is quite a long time. मैं फ़िलहाल फाइव सेकेंड्स कह रहा हूँ। हमारा जो फर्स्ट सिंपल गेम है वो तैयार हो गया है।
और अगर मैं किसी स्प्राइट को फाइव फाइव सेकेंड्स तक नहीं छूता हूँ तो हमारा जो गेम है वो ओवर हो जाएगा। और ये हमारा स्कोर बताएगा और ये भी बताएगा कि ये हाई स्कोर है कि नहीं है। तो अब ये हमारा जो फर्स्ट गेम तैयार हो गया है, अगर हम इसको अपने मोबाइल डिवाइस पे खेलना चाहते हैं या अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना चाहते हैं तो हम यहाँ जाके ये शेयर बटन दबाएंगे और फिर हम यहाँ पर पब्लिश प्रोजेक्ट का बटन दबाएंगे। तो या तो ये जो यूआरएल है ये आप कॉपी कर सकते हो। तो मैं यूआरएल कॉपी करके अब अगर एक नई ब्राउज़र विंडो खोल रहा हूँ और वहाँ इसको पेस्ट कर रहा हूँ तो हमारा गेम इस विंडो पे लॉन्च हो जाएगा। और ये जो यूआरएल है ये आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हो, तो वो भी आपने जो गेम बनाया है वो भी ये गेम खेल सकते हैं। साथ ही अगर आप ये यूआरएल अपने मोबाइल डिवाइस या टैबलेट के ब्राउज़र में खोलोगे तो आप वहाँ पर भी ये गेम खेल सकते हो। तो ये मैंने अपनी एंड्रॉयड टैबलेट खोली है और मैं यहाँ जाकर क्यूआर कोड रीडर पर ये जो यूआरएल है इसको स्कैन कर रहा हूँ और फिर मैं इसको ब्राउज़र पे खोल रहा हूँ। तो ये ब्राउज़र अब मेरे टैबलेट के अंदर खुल रहा है और जो हमने गेम बनाया है इसको कॉल कर रहा है। तो जब एक बार ये लोड हो जाता है तो तब आप ये गेम अपने स्मार्टफोन डिवाइस पे खेल सकते हो। पीसी पर ये गेम आप जॉयस्टिक से भी खेल सकते हो और अपनी कीबोर्ड से भी खेल सकते हो, एरो कीज़ को यूज़ करते हुए। तो I hope ये सिंपल सा गेम बना के आपको समझ में आया कि आप arcade dot makecode dot com वेबसाइट पर कैसे वीडियो गेम्स बना सकते हो, जो आप अपने मोबाइल डिवाइसेस पर खेल सकते हो और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हो। आने वाले वीडियोस में हम ज़्यादा कॉम्प्लेक्स और एडवांस गेम्स बनाना सीखेंगे।